नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज इस नए वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। और यहां पे दोस्तों एक और आपकी जो है केंद्रीय संविदा शिक्षक भर्ती निकल के आ रही है जिला kanpur की तरफ से। आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर kanpur की भर्ती कब निकली, तो लीजिए दोस्तों kanpur भर्ती का जो नोटिफिकेशन वो जारी कर दिया गया है। यहाँ बात करें भर्ती के बारे में तो दोस्तों भर्ती आपकी इंटरव्यू बेस पे, लेकिन अगर किसी भी पोस्ट के लिए ज़्यादा फॉर्म अप्लाई होते तो उस पर एग्जाम भी हो सकता है। अगर हम पद की बात करें दोस्तों तो प्राइमरी टी-, टीचर हो गया, टीजीटी हो गया, पीजीटी हो गया, योगा शिक्षक हो गया, ठीक है, आपका जो है डांस टीचर हो गया, ठीक है, कंप्यूटर शिक्षक हो गया, ठीक है, नर्स हो गया, ठीक है, काउंसलर हो गया, ऐसे बहुत सारे इसमें पद शामिल है जिसमें भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अभी मैं आपको नोटिफिकेशन में डिटेल से दिखाऊंगा किस किस पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी हुए हैं। सैलरी दोस्तों यहाँ पे लगभग छब्बीस हज़ार रुपये प्रतिमाह दोस्तों रखी गई। संविदा टीचर की जो भर्ती है पूरी तरह से आपको कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे रखा जाएगा। तो चलिए दोस्तों आइए चलते, मैं आपको दिखाता हूँ डिटेल जानकारी कि फॉर्म आपको कैसे भरना है, इंटरव्यू के लिए किस डेट में किस जगह जाना है, ए टू जेड सारी जानकारी मैं दोस्तों आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए आइए च-, शुरू करते हैं इसका नोटिफिकेशन। उससे पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि सभी प्रकार की जो नोटिफिकेशन है वो आपको स्वतः मिलते रहे। जो भी अदर जिलों की अभी केंद्रीय विद्यालय भर्ती आनी बाकी है, जैसे जैसे आती जाएगी हम अपने चैनल के माध्यम से आपको सूचित करते जाएंगे और आपको ऐसी ही सूचनाएं मिलती जाएंगी। तो चलिए दोस्तों आइए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों
दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, केंद्रीय विद्यालय eligibility criteria for contractual teacher PGT, TGT, PRT और अदर पोस्ट, ठीक है। तो ये इसका नोटिफिकेशन। तो सबसे पहले मैं आपको पूरी एलिजिबिलिटी दिखा देता हूँ, किस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। एज देखिए कैसे निकालना है आपको। एज लिमिट आपको कम से कम 18 साल, मैक्सिमम 65 साल, 31/3/2023 से आपको निकाल लेना, ठीक है। ये जो आपकी भर्ती वो आपकी kanpur जिले से है, ठीक है, kanpur. उसका अभी मैं और दिखाऊंगा नोटिफिकेशन तो क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि पीजीटी की बात करें तो सीधा आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपका PGT biology, PGT chemistry, PGT sociology, PGT history और पीजीटी जियोग्राफी, जिसके लिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं क्या योग्यता चाहिए, आपका पीजी होना चाहिए उसी सब्जेक्ट से, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो अगर आप पीजीटी जियोग्राफी से हैं, ठीक है, पीजीटी हिस्ट्री से हैं, सोशोलॉजी से, तो इस तरह बायोलॉजी के लिए यहाँ पे देखिए botany, zoology, life science, bio science, general, इस तरह से ये अलग अलग पद हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे 50% मार्क्स के साथ आप, आपका पीजी कंप्लीट होना चाहिए। आप चलिए नीचे की तरफ चलते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बीएड और equivalent degree from recognised university, proficiency in teaching in Hindi and English, दोनों में आपको पढ़ाने का ज्ञान होना चाहिए और कंप्यूटर का भी आपके पास ज्ञान होना चाहिए। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पीजीटी कंप्यूटर साइंस, ठीक है। तो कंप्यूटर साइंस के लिए देखिए आपका क्या चाहिए, 50% मार्क के साथ। यहाँ पे देखिए बीई है, ठीक है, बीई बीटेक कंप्यूटर साइंस, ठीक है, बीई बीटेक कंप्यूटर साइंस, यहाँ post graduate diploma in computer, ठीक है। तो अगर आपके पास दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है कंप्यूटर का तब भी काम कर जाएगा, एमएससी एमसीए तब भी हो जाएगा, BSc computer science, BCA है तब भी आपका हो जाएगा, ठीक है। Post graduate diploma in computer, ठीक है, और डिग्री आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट दोनों है तो भी हो जाएगा। बी लेवल आपने डोएक से कर रखा है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री के साथ तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। सी लेवल आपने डोएक से कर रखा है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और hindi इंग्लिश दोनों में पढ़ाने का आपको ज्ञान होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए टीजीटी की बात करें, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 4 ईयर इंटीग्रेटेड डिग्री अगर आपने ले रखी 50% मार्क्स साथ तो अप्लाई कर सकते हैं, और 50% मार्क्स साथ आपका बैचलर डिग्री है। और उसके अलावा आपका देखिए टीजीटी साइंस के लिए आपका बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री, ठीक है। टीजीटी इंग्लिश के लिए आपका 3 इयर्स इंग्लिश, टीजीटी hindi के लिए आपका तीनों साल hindi, टीजीटी मैथ के लिए देखिए bachelor degree mathematics with 2 of the following subject combination, या मैथ के साथ फिजिक्स है, मैथ के साथ केमिस्ट्री है, मैथ के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैथ के साथ कंप्यूटर साइंस है, स्टैटिक्स है, तो आप मैथ के लिए अप्लाई कर पाएंगे। टीजीटी के लिए देखिए यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं social science, any two of following, कोई दो आपका सब्जेक्ट इसमें से जो बनता है ग्रुप वो होना चाहिए। टीजीटी संस्कृत के लिए तीनों साल आपका संस्कृत होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा आपके पास बीएड होना चाहिए और सीटेट आपका सेकंड वाला पेपर आपको क्वालिफाइड होना चाहिए, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ये रही टीजीटी की बात, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे नीचे प्राइमरी टीचर की बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं senior secondary 50% marks, 2 year diploma elementary education, ठीक है। उसके अलावा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बीएलएड है, ठीक है, और यहाँ पे इस पर 2 ईयर डिप्लोमा स्पेशल एजुकेशन, ठीक है, ग्रेजुएशन 50% मार्क्स साथ या बीएड है। इसके अलावा और आपके पास सीटेड होना चाहिए, फर्स्ट पेपर आपका देखिए यहाँ पे सीटेड होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे इंग्लिश और hindi दोनों में पढ़ाने का ज्ञान होना चाहिए, कंप्यूटर का भी थोड़ा बहुत नॉलेज आपके पास होना चाहिए, तो इसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे प्राइमरी टीचर के लिए। अब नीचे बात करेंगे यहाँ पे कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं B, B tech, C S C, M S C, ठीक है, C S, B S C, C S, M C A, B C A, M S C, ठीक है, कुछ भी है। उसके अलावा अगर बैचलर डिग्री है, ऑब्लिक मास्टर डिग्री है साइंस सब्जेक्ट के साथ, मैथ के साथ, उसके अलावा आपने पी जी टी सी साथ में कर रखा है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास अगर है, पी जी डी सी है या ओ लेवल है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री अगर आपके पास है, उसके अलावा ए लेवल आपने डोएक से कर रखा है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए। अब देखिए यहाँ योगा टीचर की बात करें तो ग्रेजुएशन 50% मार्क्स साथ किसी भी सब्जेक्ट से और 1 ईयर डिप्लोमा अगर आपके पास योगा का है तो आप योगा टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्पोर्ट कोच की बात करें, एथलेटिक हो गया, देखिए यहाँ पे देखिए इस तरह से वॉलीबॉल, बास्केट, तो ये सारा है। तो यहाँ पे देखिए diploma form N I S, B P Ed है, एम पी एड है 50% मार्क के साथ, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। डांस कोच की अगर हम बात करें तो बैचलर डिग्री आप 50% मार्क्स साथ होना चाहिए, म्यूजिक एंड डांस और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, या इसके आपका जो है बराबर की कोई डिग्री है इक्विवेलेंट तो भी अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्टर के लिए एमबीबीएस डिग्री आपके पास होनी चाहिए। काउंसलर के लिए देखिए बीए ऑब्लिक बीएससी, ठीक है, साइकोलॉजी विद 50% मार्क्स के साथ अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे दोस्तों काउंसलर के लिए चाहिए। क्लियर हो गया। अब नर्स की अगर बात करें दोस्तों तो three year diploma degree, diploma हो या डिग्री हो, 50% मार्क्स साथ नर्सिंग से रिलेटेड, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। Basic life support course at least one one two year, ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका कोर्स होना चाहिए जो आपने पढ़ाई कर रखी है। स्पेशल एजुकेटर टीचर की बात करें, स्पेशल एजुकेशन टीचर में तो आपका senior secondary school certificate twelve pass पचास परसेंट मार्क्स के साथ। स्पेशल के लिए देखिए आपका सीटेट भी होना चाहिए सीबीएसई से। और जो आपका स्पेशल एजुकेशन होता है इसमें two year diploma course in special education RCI के द्वारा जो मान्यता प्राप्त है वो आपके पास होना चाहिए। तो ये भर्ती हो गई इन इन पदों के लिए दोस्तों भर्ती है। और ये रही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों फॉर्म। तो देखिए फॉर्म के लिए हमने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो चलिए हम आपको फॉर्म भी दिखा देते हैं। ये कंप्लीटली फॉर्म है, ये देखिए केंद्रीय विद्यालय kanpur कैंट kanpur, ठीक है, ये इस तरह से। तो इसको पूरा आपको कंप्लीट करके भरना है। जिस फॉर्म जिस पद के लिए आप अप्लाई करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे पोस्ट अप्लाई जिसके लिए आप करेंगे, फिर यहाँ पे आपको टिक करना है, जिधर आप देखिए जिसके लिए भरेंगे उस पर टिक करना लिखना है, ठीक है। बॉक्स पे यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है, यहाँ पे बॉक्स पे लिखना है। उसके बाद आपका अल्फ़ाबेट में नाम लिखना है, ठीक है। अब यहाँ हस्बैंड नाम भर रही हैं या आपको जो है फादर्स नेम भर रहे हैं वो टिक करना, फिर यहाँ पे भर देना है। डेट ऑफ बर्थ आपको इस तरह से सारी चीज़ें आपको कंप्लीटली भरना है। डेट ऑफ बर्थ इकतीस तीन दो हज़ार तेईस से निकाल लेना है। अपना फोटो जो है आपको पेस्ट कर देना है, पूरा एड्रेस लिखना है। तो ये डिटेल से आप सारा दोस्तों भर लीजिएगा। तो देखिए इसका जो नोटिफिकेशन है और जो फॉर्म है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी देखिए ये आपका हो गया। अभी आपको जानकारी ये चाहिए कि इंटरव्यू किस डेट में है, ठीक है, फॉर्म आपको कब तक और किस जगह भेजना है ये भी तो आपको जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों मैं आपको वो भी डिटेल से दिखा देता हूँ। कोई दिक्कत प्रॉब्लम है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं बिल्कुल आपका पूरा रिप्लाई दूंगा। तो चलिए अभी फ़िलहाल मैं आपको दिखाता हूँ कि फॉर्म आपको कब तक और किस एड्रेस पर भेजना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप ध्यान से देख लीजिए, ये इसका जो नोटिफिकेशन है आपके सामने दिखाई दे रहा है, केंद्रीय विद्यालय kanpur कैंट kanpur, अंशकालिक संविदा शिक्षकों का साक्षात्कार, ठीक है। अब देखिए ध्यान से सोचिएगा, यहीं पे आपको इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा हूँ, स्किप मत करिएगा। सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि सत्र 2023-24 के लिए विद्यालय में विभिन्न पदों जैसे पारा स्नातक शिक्षक में जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, समाजशास्त्र, इतिहास, भूगोल, कंप्यूटर साइंस हो गया। उसके अलावा टीजीटी यानी कि स्नातक शिक्षक में आपका विज्ञान, अंग्रेजी, hindi, गणित, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान और संस्कृत हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका प्राथमिक शिक्षक में बात करें तो आपका प्राथमिक शिक्षक, कंप्यूटर निदेशक, योगा शिक्षक, खेल प्रशिक्षक, नृत्य, doctor, counsellor, nurse, special education teacher हेतु संविदा के आधार पर साक्षात्कार किया जाना है। उक्त साक्षात्कार में सम्मिलित होने हेतु इच्छुक अभ्यर्थी विद्यालय की वेबसाइट भी आपको यहाँ पर नजर आ रही है, कंप्यूटर Kanpur cant dot K V S dot A C dot in. तो ये वेबसाइट का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। से फॉर्म डाउनलोड करके समस्त प्रमाण पत्रों की छाया प्रति दिनांक 15 मार्च तक आपको भेजना है, ठीक है। 15 मार्च तक ध्यान रहे तक विद्यालय को रजिस्टर्ड डाक हाथों हाथ भी आप जमा कर सकते हैं या स्पीड पोस्ट भी आप कर सकते हैं। स्पीड पोस्ट ही करिएगा क्योंकि टाइम अब कम है। विद्यालय में प्रातः प्रातः 11 बजे से 2 बजे तक माध्यम से यहाँ पे प्रेषित कर सकते हैं। तो अब आपने जो लोकल वाले kanpur वाले वो हाथों हाथ जमा कर दे, दूर वाले आप स्पीड पोस्ट कर देंगे, अभी पहुंच जाएगा। शैक्षिक योग्यता एवं अन्य जानकारी विवरण केंद्रीय विद्यालय संगठन की वेबसाइट पर उपलब्ध है, जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया है। अब यहाँ पे देखिए आगे बात करें तो अंतिम तिथि के उपरांत किसी भी अभ्यर्थी का जो आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किया जाएगा। किसी भी विषय में साक्षात्कार से पहले लिखित परीक्षा भी आयोजित किया जा सकता है। जैसे कि मैंने बताया कि किसी पद के लिए अगर अधिक फॉर्म पड़ जाते हैं तो पहले उससे जो है आपका एग्जाम होगा, फिर इंटरव्यू होगा, और अगर ज़्यादा फॉर्म नहीं पड़ते तो सभी में सिर्फ आपका इंटरव्यू है। क्लियर हो गया। अभी देखिए आगे बात करते हैं, अगर इसका एग्जाम है तो जिसकी जानकारी साक्षात्कार की तिथि के साथ विद्यालय की वेबसाइट पर प्रदान की जाएगी। अब देखिए यहाँ पे देखिए साक्षात्कार में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को अपने शैक्षिक योग्यता के साथ समस्त अभिलेखों की मूल प्रति लानी होगी। यहाँ पे दोस्तों आपको जब इंटरव्यू के लिए जाना है तो फोटोकॉपी और ओरिजिनल सारा डॉक्यूमेंट लेके जाना है। संविदा आधार पर साक्षात्कार हेतु अभ्यर्थियों की सूची तथा साक्षात्कार की तिथि विद्यालय की वेबसाइट पर आपको बताई जाएगी। इस वेबसाइट पर जब आप फॉर्म भेज देंगे उस पर छटनी होगी। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों इस वेबसाइट पर बता दिया जाएगा किसका किस डेट में इंटरव्यू है। अब देखिए विद्यालय सूचना पर दिनांक 20/3/2023 तक अपलोड चस्पा कर दी जाएगी, यानी कि 20 मार्च तक ये अपलोड कर दिया जाएगा किसको किसको इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है और किस डेट में जाना है। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि वे अपनी पात्रता सूची देखकर ही साक्षात्कार हेतु विद्यालय में उपस्थित हों। साक्षात्कार में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार का यात्रा भत्ता देना नहीं होगा। चयनित अभ्यर्थियों को विद्यालय की आवश्यकता अनुसार बुलाया जाएगा। तो ये इस तरह से दोस्तों आपका रहा अपडेट kanpur cant भर्ती का। तो इसके लिए जो भी अप्लाई करना चाहते हैं, जो भी मेरे दोस्त भाई बहन वेट कर रहे थे, तो बिल्कुल आप जल्द से जल्द इसको अप्लाई कर लीजिए और कमेंट करिएगा दोस्तों का अपडेट आपको कैसी लगी। और अगर आपको किसी भी भर्ती के बारे में अपडेट चाहिए तो नीचे आप कमेंट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो उसका अपडेट हम दोस्तों लेके आ जाएंगे। तो दोस्तों अपडेट अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को प्रेस कर ले ताकि सभी प्रकार के जो नोटिफिकेशन आपको स्वतः मिलते रहें, जो भी गवर्नमेंट की तरफ से भर्तियाँ जारी हों। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद। जय।